जय जिनेंद्र बंधुओं, अभी अभी कुछ ऐसे समाचार, कुछ ऐसी खबर वायरल वायरल हो रही है जिसे सुनकर बहुत दुख होता है कि लोग ऐसे समाचार खबर क्यों चलाते हैं, क्यों लोगों तक फैलाते हैं, क्यों समाज को भ्रमित करते हैं। जहां एक और आने वाले समय में कुछ अच्छा होने जा रहा है, सदी का आप ये कह सकते हैं कि सबसे बड़ा पंचकल्याणक होने जा रहा है, उस बीच ऐसी खबर चलाना क्या सच है? इस खबर को मैं आपको बताऊं वो कौन सी खबर है जो वायरल हो रही है, उससे पहले मैं आपको आ, किसी शख्स से इंट्रोड्यूस करना चाहूँगी जो इस खबर के ऊपर चर्चा करेंगे। मैं खबर भी बताऊंगी क्या चल रही है, क्या लोगों के बीच फैलाई जा रही है। आ, तो सबसे पहले मैं उनका स्वागत करना चाहूँगी जो कि इस खबर पर कितनी सच्चाई है वो आप सभी के समक्ष रखेंगे और आप सारी खबर पे जो भी है उस पर पूरी क्लियर कर देंगे। मैं सर्वप्रथम इंट्रोडक्शन करना चाहूँगी श्री दिगंबर जैन सिद्ध क्षेत्र कुंडलपुर के अध्यक्ष श्री संतोष सिंघई जी का। संतोष जी, स्वागत है आपका। नमस्कार, जय जिनेंद्र।
धन्यवाद धन्यवाद, जय जैन।
संतोष जी, बहुत दुखद खबर का इस समय प्रचलन किया जा रहा है, प्रचार किया जा रहा है। वो खबर सबसे पहले मैं बता दूं आपके लिए भी और हमारे दर्शकों के लिए भी जो इस वक्त देख रहे हैं। खबर यह है कि ऐसा कहा जा रहा है कि अभी-अभी समाचार मिला है कि गुरुवर आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज ने 24 अंजलि पानी लेने का नियम ले लिया है। यह संकेत है कि वह संलेखना संथारा की ओर बढ़ रहे हैं एवं 108 मुनि श्री समय सागर जी या प्रणम्य सागर जी को आचार्य पद देने का भी कुछ संकेत किया जा रहा है। क्या यह सच है? कितना प्रतिशत सच है ये?
सभी को जय जिनेन्द्र। कुंडलपुर के बड़े बाबा की जय, परम पुरुष श्रवणी आचार्य गुरुदेव विद्यासागर जी महामुनिराज की जय। बंधुओं, अभी पाँच सात मिनट में कम से कम तीन चार फ़ोन मेरे पास में भी आए। ये फ़ोन सुन के इतना दर्द और इतना भीतर आघात पहुंचा, पता नहीं किस षड्यंत्र के स्वरूप यह लोगों ने मतलब मैसेज वगैरह जो वायरल वगैरह किए हैं, पता नहीं कैसा क्या मतलब इतना भी पिछले समय से जैसे नामावर से फिर जबलपुर से और फिर कुंडलपुर बड़े बाबा के दरबार में गुरुदेव का आना हुआ आठ दस दिन पहले, तब से मतलब दिन पे दिन गुरुदेव के स्वास्थ्य में सुधार, आहार में सुधार, सबचर्या में, ये सभी चीज़ें निरंतर मतलब स्वस्थता की ओर हम सबको दिख रही हैं। और पूज्य बड़े बाबा से ही प्रार्थना करते हैं, सभी अरहंत परमेष्टि और अरहंत भगवान से प्रार्थना करते हैं कि उनको निरंतर स्वस्थता को प्रदान करें। और जो यह मैसेज भ्रामक प्रचार कर रहे हैं, मुझे तो नहीं लग रहा है कि ये जैन समाज के कोई बंधु होंगे, और जो इस टाइप का नहीं तो कोई जैन समाज का बंधु इतना निंदनीय कार्य नहीं कर सकता, क्योंकि हम हम लोग तक इतनी कामना करते हैं बड़े बाबा से और वीर प्रभु से करते हैं कि हे भगवान, गुरुदेव की इतनी दीर्घ आयु हो कि हम लोगों की संलेखना और समाधि कि हम लोग भावना भाए हुए हैं और ये ऐसे कैसे मतलब ऐसा प्रचार निकला, इन सब का मैं बहुत बहुत निंदनीय घोर कृतज्ञता से घोर निंदा करता हूँ और ताकि सब लोग जागरूक रहें। और मैं सबसे निवेदन करता हूँ, जहाँ जहाँ पारस चैनल का यह बात पहुँच रही है, उन सबसे आप सबसे अपील करता हूँ कि बड़े बाबा नवोकार मंत्र शांति जो भी कर सके दीर्घ आयु के लिए माला फेरें, ऐसा कुछ नहीं है। मैं पुनः आप सबसे याचना करता हूँ कि यह भ्रामक प्रचार है, निंदनीय है, जिन जिन ने किया है वह किसी सज्जन पुरुष ने नहीं किया। और आप सब पारस चैनल को भी धन्यवाद देता हूँ कि इनकी इतनी सतर्कता और इतनी निगरानी और इतना तत्परता के साथ उन्होंने खंडन आप अपने चैनल से निकाल रहे हैं। जिन वाणी पारस चैनल परिवार को जय जिनेन्द्र और धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। जय जिनेन्द्र।
जी बिल्कुल, तो यहाँ पर ये संतोष जी ने पूरी तरीके से क्लियर कर दिया है कि इस खबर में कोई भी सच्चाई नहीं है। पूज्य श्री स्वस्थ हैं और दिन रात अपने प्रिय भक्तों के समक्ष हैं और आप पारस चैनल के माध्यम से लगातार उन्हें देख रहे हैं और कुछ देर पहले ही अभी आपने उनको सुना, उनके द्वारा प्रवचन को सुना, तो आप कैसे समझ सकते हैं? तो इसलिए मैं भी विनम्रतापूर्वक ये निवेदन करती हूँ कि जो भी ऐसी खबर का प्रचार प्रसार कर रहे हैं, भ्रमित कर रहे हैं, जैन ही नहीं अजैन समाज को भी, कि हमारे पूज्य प्रभु स्वस्थ नहीं है, तो ये कतई गलत है। यहाँ पर मैं धन्यवाद करना चाहूँगी सर आपका कि आपने आके यहाँ पर इस खबर पर खंडन किया और हमारे दर्शकों को पारस चैनल के माध्यम से बताया कि पूज्य श्री बिल्कुल स्वस्थ हैं, कुछ भी इस खबर में सच्चाई नहीं है। धन्यवाद।
धन्यवाद। जय जिनेन्द्र, जय जैन, जय जैन।